नमस्कार, स्वागत है आप सभी का News18 Madhya Pradesh Chhattisgarh देख रहे हैं आप। मैं हूं अपर्णा मौजम। वक्त हो गया है मध्य प्रदेश की महाडिबेट का। आज बात चुनावी दंगल की। मध्य प्रदेश में चार चरण में लोकसभा चुनाव संपन्न हो गया। प्रत्याशियों की किस्मत EVM का बटन दबाकर जनता ने कैद कर ली है। चार जून को नतीजे आएंगे, तब ये पता चलेगा जनता ने किसे अपना नेता चुना है। congress और BJP चुनाव से पहले और बाद में जीत और हार के अपने अपने दावे कर रहे हैं। कोई क्लीन स्वीप की बात करता है, कोई 10 से 12 सीट पर जीत की बात करता है। इन दावों में कितना दम है वो तो 4 जून को ही साफ हो पाएगा। फिलहाल मध्य प्रदेश में लोकसभा चुनाव का ये दंगल पूरा हो गया है। अब सियासी समीकरण किस तरफ इशारा कर रहे हैं ये वक्त बताएगा। चुनाव का दंगल खत्म, EVM में बंद किस्मत। चुनाव का माहौल किसका क्या है हाल?
मैं संतोष के साथ कह सकता हूं कि प्रदेश में भाजपा का माहौल बना हुआ है, एक लहर चल रही माननीय मोदी जी की।
पूर्ण उम्मीद है कि मालवा की आठों सीटों में हम भारी बहुमत से जीतेंगे।
दावों और वादों की बात, किसकी हार किसकी जीत?
देश में एक बदलाव की आवश्यकता है। जिस प्रकार से संविधान खत्म करने की बात की जा रही है।
मध्य प्रदेश में उनतीस की उनतीस सीटें जीतेंगे और देश में चार सौ पार जाएगी।
तो 400 पार कहाँ से जाओगे? कोई सरकार नहीं बन रही, BJP की इंडिया गठबंधन की सरकार बन रही है और मध्य प्रदेश में उनतीस में से बारह सीट हम जीत रहे हैं।
क्लीन स्वीप का दावा, किस ओर है हवा?
देश की 142 करोड़ जनता ने तय कर लिया है कि नरेंद्र मोदी जी इस देश के नेता है।
24 का दंगल खत्म हुआ, प्रत्याशियों की किस्मत EVM में कैद है। 4 जून को आएंगे नतीजे, तब पता चलेगा किसका मंगल होगा। आज महाडिबेट में इसी पर करेंगे चर्चा। जनता ने अपना नेता चुन लिया है, बस इंतजार नतीजों का है। जब नेताजी की किस्मत का फैसला सबके सामने होगा। मध्य प्रदेश की महाडिबेट के सवाल आज क्या रहेंगे, उन सवालों पर एक नजर डाल लेते हैं। पहला सवाल मध्य प्रदेश की महाडिबेट में आज रहेगा, एमपी में चुनाव खत्म, क्या है माहौल? ये हम पहला सवाल पूछेंगे। दूसरा सवाल रहेगा, EVM में किस्मत, किसकी हार किसकी जीत होगी? चार जून का इंतजार, किसके सिर सजेगा ताज? तो मध्य प्रदेश की महाडिबेट आज इन्हीं सवालों के इर्द गिर्द रहेगी। हमारे साथ खास मेहमान जुड़ चुके हैं।
इन खास मेहमानों से चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। आ, मेरे साथ जो मेहमान हैं उनका परिचय आपसे करवा देते हैं। BJP का पक्ष मजबूती के साथ रखने के लिए प्रवक्ता है पंकज चतुर्वेदी जी, congress के प्रवक्ता है अवनीश बुंदेला जी, वरिष्ठ पत्रकार हैं सतीश एलिया जी और साथ ही बतौर राजनीतिक विश्लेषक प्रकाश त्रिवेदी जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। आप सभी का ही बहुत बहुत स्वागत है। सतीश एलिया जी, चार चरणों में मध्य प्रदेश में लोकसभा चुनाव की ये जंग खत्म हुई। इन चारों चरण का अगर हम आपसे ओवरऑल एनालिसिस पूछें तो क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, चारों चरण मध्य प्रदेश में पूरे हो गए हैं और अलग अलग जो चरण थे उनमें मतदान का प्रतिशत अलग रहा है। हालांकि मतदान का प्रतिशत कम भले ही रहा है, लेकिन दृश्य परिदृश्य जो है 2019 से ज़्यादा भिन्न नहीं लग रहा है मुझे। हालांकि जो पिछली बार का जो नतीजा था एक और अट्ठाईस का, उसमें मुझे लगता है कि बदलाव हो सकता है।
हम्म।
सत्ताईस और दो हो जाएगा, छब्बीस या तीन हो जाएगा, या हो सकता है अट्ठाईस और एक ही रहे। तो जिसको हम प्रायिकता का सिद्धांत कहते हैं, प्रोबेबिलिटी का नतीजा वो है कि नतीजे इस तरह के होंगे, लेकिन ऐसा नतीजा नहीं होगा कि भारतीय जनता पार्टी को पंद्रह सीट मिले और congress को बाकी की सीट मिल जाए। ऐसा नतीजा होने वाला नहीं है, मतलब जो मेरी राजनीतिक समझ है। लेकिन पिछली बार जैसा भी हो सकता है और पिछली बार से थोड़ा सा भिन्न भी वो हो सकता है। मतदान का प्रतिशत कम जरूर है, लेकिन कुल मिला के बहुत ऐसा कम भी नहीं है कि उसको हम डिकोड ना कर पाएँ कि वो किस तरफ जाता दिख रहा है।
हम्म।
क्योंकि अपन सोशल मीडिया पे देखें या नेताओं के भाषणों में देखें तो मोदी का विरोध बहुत तेज दिखाई देता है, लेकिन ज़मीन पर उस तरह से विरोध नहीं है जिसको जिसको कहते हैं परिवर्तन की एक लहर देश में होती है, किसी सत्ता के खिलाफ जो एंटी इनकम्बेंसी होती है, वैसा माहौल कम से कम मध्य प्रदेश में तो नहीं दिखा है।
जी जी। एंटी इनकम्बेंसी को उन्होंने प्रो कम्बेंसी में बदला था, लेकिन सोशल मीडिया पर आपने सही बात कही कि सोशल मीडिया पर जो पिक्चर है वो जमीन पर तो उतनी बड़ी पिक्चर नहीं है, क्योंकि जमीन पर मैं भी निकली लगातार, मैंने मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ का दौरा भी किया। प्रकाश त्रिवेदी जी, क्या आपको समझ आया लोकल इश्यूज हावी रहे या चेहरों पर लड़ाई लड़ी गई?
जी।
और एक और सवाल इस पर जो सतीश जी ने कहा उसी पर एड ऑन करते हुए, क्या गेनिंग पोजीशन में नजर आई congress मध्य प्रदेश के अंदर?
देखिए, ये चुनाव जो रहा है, जो मध्य प्रदेश में विभिन्न चरणों में चुनाव हुए, वो सारा का हम अध्ययन करें तो एक ही बात समझ में आती है कि इस चुनाव में राष्ट्रीय मुद्दे ही हावी रहे हैं। वो राम मंदिर का मुद्दा हो, वो समान नागरिक संहिता का मुद्दा हो, या जो अन्य मुद्दे भारतीय जनता पार्टी ने अपने घोषणा पत्र में उठाए थे वो रहे हैं, या congress पार्टी का जो पंच न्याय का मुद्दा था वो congress पार्टी उसको लेकर अपनी बात करती रही है। लेकिन ये चुनाव जो है ये सारा मोदी जी के इर्द गिर्द ही रहा है।
और हम ये कह सकते हैं कि या तो आप मोदी के साथ हैं या आप मोदी के विरोध है, विरोध में हैं। इसके अलावा इस चुनाव की थीम और कुछ भी नहीं रही है। अभी आज जो मतदान जिन आठ लोकसभा क्षेत्रों में हुआ है, उनमें ग्राउंड लेवल पर सतीश जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि सरकार के खिलाफ उतनी एंटी इनकम्बेंसी देखने को नहीं मिली है। जिस तरह की बातें जो मतदान के पूर्व सामने आ रही थी कि congress के प्रत्याशियों को समर्थन मिल सकता है, वैसा समर्थन आमतौर पर देखने में आया नहीं है। और ये मालवा क्षेत्र वैसे भी भारतीय जनता पार्टी का गढ़ रहा है और इस क्षेत्र में आज मुख्यमंत्री जी भी लगातार क्षेत्र में ही रहे और अपने क्षेत्र में उन्होंने काफी समय दिया है, तो मतदान का प्रतिशत भी यहाँ पर ठीक रहा है और भारतीय जनता पार्टी को समर्थन भी मुझे लगता है काफी मिला है।
हम्म। अवनीश बुंदेला जी, दमदार तरीके से पूरे चुनाव के दौरान congress का पक्ष आप रखते नजर आए। जरा बताइए कि आज तो अब लोकसभा चुनाव तो संपन्न हो गया है मध्य प्रदेश में, किस स्थिति में नजर आ रही है आपकी पार्टी आपको?
देखिए अपर्णा जी, खट्टे मीठे अनुभव के साथ आज मैं कहूँगा मध्य प्रदेश में लोकतंत्र का जो महापर्व था वो संपन्न हुआ और जो मैं कहूँगा जो निर्णय है वो मतपेटियों में, EVM में बंद हो चुका है। बाकी देखिए, ठीक है, मैं सुन रहा था, मैं किसी के चाहे राजनीतिक विश्लेषक जी हों, हमारे वरिष्ठ पत्रकार एलिया साहब हों, मैं सभी की बातों का सम्मान करता हूँ साहब। देखिए, मुद्दे आपको ऐसा लगता है लेकिन मुद्दे तो हमेशा रहे हैं। इस बार आप देखें, मुझे लगता है बेरोजगारी का मुद्दा एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा था, क्योंकि लोगों ने बाकायदा वो वीडियो बार बार सुने कि मोदी जी दो करोड़ की बात करते थे, रोजगार की बात करते थे प्रतिवर्ष, और उसके एवज में आप देखें ये दूसरी बात लेकर आए कि इतना पीएफ फंड जमा हो रहा है, ये जबकि ये भूल जाते हैं कि हम वैल्यू की नहीं, हम नंबर्स की बात कर रहे हैं। और सबसे बड़ी बात देखें, हो सकता भारतीय जनता पार्टी के लिए महंगाई मुद्दा ना हो, क्योंकि जो पार्टी उद्योगपतियों की पार्टी हो उसके लिए महंगाई मुद्दा कैसे होगा। और हमने तो ये भी देखा अपर्णा जी कि जहां 400 पार का नारा लग रहा था आज से एक डेढ़ महीने पहले, वो 400 पार का नारा आते आते धीरे धीरे कहीं गायब हो गया। मतलब और मध्य प्रदेश की बात कहूँ, ठीक है, आप जजमेंटल हो सकते हैं कि congress को एक मिलेगी, दो मिलेगी, लेकिन हम इतना दावे से कहते हैं कि हमको 12 से 15 सीटें मिलेंगी। क्यों? क्योंकि जनता ने उस चीज़ को एडमिट किया है। मुद्दों के देखिए, 2019 से स्थिति बहुत भिन्न है। 2019 में जिस तरह से स्थिति बनाई थी और सेना के शौर्य के नाम पर मोदी जी ने वोट मांगे थे, उसके, उसकी और आज की स्थिति बहुत भिन्न है। ये एक तरफ कहते हैं कि राम, राम जी को हमने कभी मुद्दा नहीं बना राजनीति को, राम के नाम पर इन्होंने वोट मांगे हैं। आगे इन्होंने कहा ना कि हम उनको लेके आएंगे जो राम को लेकर आए हैं, तो मुझे बताएं क्या भारतीय जनता पार्टी मोदी जी इतने बड़े हो गए कि प्रभु श्री राम को जो, जो कि हिंदू धर्म के, जो मैं कहूँगा कि जो कोड ऑफ कंडक्ट हैं उनको आप लेकर आए हैं। तो इस तरह के भाषण हमने सुने हैं बार बार, और इनके भाषणों में हमने मंगलसूत्र भी सुना अपर्णा जी, इसकी आवश्यकता नहीं थी। अब congress ने 55 साल राज किया, किसके मंगलसूत्र छिन गए? बल्कि यहाँ नोटबंदी के बाद हमने देखा है कि माताओं बहनों ने अपने रखी हुई जमा पूंजी, अपने मंगलसूत्र जरूर बेचे हैं, बेचने को मजबूर। आप पता करें जो गोल्ड लोन वाली कंपनी है उनमें पिछले तीन साल में 600 प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है और मोदी जी ने सोना जो है अड़सठ हजार रुपये प्रति तोला कर दिया है उनके राज में। तो जो जो 2014 में सत्ताईस हजार रुपये प्रति 10 ग्राम प्रति तोला था, कहाँ से मंगलसूत्र सुरक्षित रहेंगे? तो मतलब मोदी जी अपना पाप कहीं ना कहीं congress पर डालते देखे। कब्रिस्तान भी आया, मीट मटन भी आया, मछली भी आया, तो ये सारी बातें हमने अपर्णा जी मुद्दा विहीन भाषण देखे सत्ता पक्ष की ओर से, कहीं भी मुद्दा हमको दिखाई नहीं दिया। ये बताता है कि कहीं ना कहीं उनकी कुंठा और फ्रस्ट्रेशन था।
हम्म,
हम तो बड़ी विनम्रता से कहते हैं, हमने चुनाव मुद्दों पर लड़ा, उम्मीद करते हैं कि जनता ने हमें भरपूर सहयोग दिया, आशीर्वाद दिया। अब सब जनता के हवाले, जनता के दरबार में है। हम विनती करते हैं कि नतीजे उम्मीदों के अनुरूप आए।
ठीक है, 12 से 15 सीटें पंकज जी, 29 की 29 सीटें जीतकर विजयी माला नरेंद्र मोदी के गले में डालेंगे। शिवराज सिंह चौहान का ये कहना था विधानसभा चुनाव के नतीजे आने के अगले ही दिन। आज की स्थिति में BJP कहाँ है?
मैं अपर्णा जी
जी
मैं अपर्णा जी जब हमारे मित्र congress के मित्र की बात सुन रहा था तो मुझे ऐसा लगा ही नहीं कि 2014 के चुनाव के परिणाम के बाद बात हो रही है, पूर्व बात हो रही है। ऐसा लगा कि 2019 के चुनाव परिणाम के पूर्व बात हो रही है। वही कैसेट। हाँ, बेरोजगारी देश में है, congress पार्टी में बेरोजगारी, उसके नेता rahul gandhi से लेकर सब बेरोजगार हैं, इसलिए चिंता है। और भारतीय जनता पार्टी ने अपर्णा जी विकास के मुद्दे पर चुनाव लड़ा और हमने विकास के मुद्दे के साथ congress पार्टी का जो पक्ष था, तुष्टीकरण का, परिवारवाद का, गरीब को लूटने का उजागर किया। अपर्णा जी, मैंने बावन से चुनाव का इतिहास पढ़ा है और कुछ चुनाव देखे, आपने भी देखे होंगे। पहली बार इस देश में चुनाव में वोट जिहाद, शर्म नहीं आई congress के लोगों के इस स्तर पर आ गए तुष्टिकरण के लिए। ओबीसी, एससी, एसटी का कोटा लूटकर फेवरेट वोट बैंक को देने की बातचीत, संपत्ति कर लूटने के लिए विरासत कानून की बातचीत, और यहाँ पर भी का बात नहीं थमी तो रंग भेद के आधार पर अंग्रेजों के जो जीन्स वाली पार्टी है, रंग भेद के आधार पर भारत को बांटती है। कोई इनको अरब दिखता है, कोई अफ्रीकन दिखता है, कोई अंग्रेज दिखता है। अरे शर्म आना चाहिए congress के लोगों, इस स्तर पर आ गए। राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा का न्योता ठुकराया और आज रामचंद्र जी पर सवाल खड़े कर तो इनको अपर्णा जी प्रभु श्री राम की बात करने का नैतिक अधिकार नहीं है। ये राम सेतु को काल्पनिक मानने वाला शपथ पत्र देने वाली सरकार है। ये वो सरकार है जिसके नेता मनमोहन सिंह कहते थे कि देश के संसाधनों पर पहला हक मुसलमानों का है। भैया क्यों बांटते मुसलमानों को देश से अलग? इसी भारतीय भूमि के भारत माता के पुत्र हैं वो भी, क्यों बांटने का काम करते हो उनको अलग?
और जिस प्रकार की लूट खसोट करी, कोई जेल में कोई बेल में, ये स्थिति congress पार्टी का। अपर्णा जी, इस congress पार्टी को देश भर में लड़ाने को दो सौ बहत्तर उम्मीदवार नहीं मिले, उससे कम पर चुनाव लड़ रहे हैं, सरकार बनाने की बातचीत करते हैं।
हम्म।
तो मुझे समझ नहीं आया कि है कहाँ। और चार जून तक अपर्णा जी इनको पूरी स्वतंत्रता है, ये हर चुनाव में कहते हैं हमारी सरकार बन रही है, हमारी सरकार बनेगी, बारह सीटें आएंगी, एक सीट दो सीट आती है वो भी अब नहीं आएगी। उनतीस की उनतीस नरेंद्र मोदी जी की गारंटी के साथ मध्य प्रदेश की जनता ने भारतीय जनता पार्टी पर कृपा करी है। उनतीस की उनतीस सीटों पर चार जून तक कह सकते हैं ये बारह आएंगी, पंद्रह आएंगी, उनतीस में तो उनचालीस बोल सकते,
अवनीश बुंदेला जी सुन रहे हैं आप? कहने में क्या है, कहने में तो मैं कह सकती हूँ कि मैं कहां से कहां पहुंच जाऊंगी।
जो मर्जी कह लीजिए। चार जून को बात करेंगे, चार जून को बुलाइएगा साथ में इनको।
अपर्णा जी, मेरा निवेदन इतना है पंकज चतुर्वेदी जी से, मैं विपक्ष का प्रवक्ता हूं, पंकज जी सत्ताधारी पार्टी के प्रवक्ता हैं। क्या उनकी उनकी बातों में आपको एक बार भी परिलक्षित हुआ कि सत्ताधारी पार्टी के प्रवक्ता बोल रहे हैं? वो वो बेरोजगारी का मजाक उड़ा रहे हैं कि rahul gandhi बेरोजगार हैं। अरे साहब, मध्य प्रदेश की बात करूं तो मध्य प्रदेश में सवा लाख पद शिक्षा विभाग में खाली है, एक लाख पद गृह विभाग में पद खाली। दो हज़ार दो हज़ार सोलह से आपने सब इंस्पेक्टर की भर्तियां नहीं की हैं, दो हज़ार तेरह से आ, आपके शिक्षा विभाग में नियुक्तियां नहीं हुई हैं। आप स्वास्थ्य विभाग की बात करें अस्सी हजार पद खाली है, बैकलॉग की बात करें तो बैकलॉग के बत्तीस हजार पद खाली है और आप हंसी उड़ा रहे हैं। ये बताता है कि कितने संवेदनशील हैं ये और कितने संवेदनाहीन पार्टी है ये, क्योंकि इनको रोजगार की तो कोई, इनको तो लगता है कि सभी भैया
अपर्णा जी जवाब ले लीजिए।
हाँ सर, ले रही हूँ।
बेरोजगार रहेंगे तब तो इनके जय जयकार करेंगे। और हम तो साफ कहते हैं, ये झूठे आरोप लगाते हैं।
हम्म।
मुझे बताएं, पचपन साल congress की सरकार रही, किसकी संपत्ति ले ली, किसकी
ठीक है, जवाब ले लेते हैं।
अपर्णा जी,
भैंसें ले ली, मुझे बता दें।
हाँ,
बल्कि अब मोदी जी की
अपर्णा जी, मैं
rahul gandhi की बेरोजगारी दिख रही है, मध्य प्रदेश के बेरोजगारी की हालत नहीं दिख रही है पंकज जी।
सरकार आई, इन्होंने कितनी बेनामी संपत्ति अटैच की है।
अपर्णा जी, मैं congress पार्टी के दो झूठ आपके चैनल के माध्यम से देश को बताना चाहता हूं।
जी जी।
congress पार्टी में rahul gandhi ने कहा, अरे सुन लो, अरे अवनीश सुनो, उत्तर, अवनीश, अरे अवनीश उत्तर सुन, अरे उत्तर सुन लीजिए, उत्तर सुन लीजिए।
मैं मोदी जी के एक हजार झूठ बता दूंगा, पंद्रह लाख दो करोड़ रोजगार। पंकज जी, मैं मोदी जी के पता नहीं कितने झूठ बता दूंगा। जी जी,
इन्होंने कहा कि ये तीस लाख सरकारी नौकरियां देंगे यदि सरकार बनती है अगस्त तक। अपर्णा जी, पता है rahul gandhi जी को देश में कितनी केंद्र सरकार की नौकरियां हैं? चालीस लाख पद हैं, जिनमें से इकतीस लाख पचास हजार पद ऑलरेडी भरे हुए हैं, साढ़े नौ लाख पद खाली हैं।
हम्म।
कहां से राहुल बाबा तीस लाख पदों पर भर्ती करोगे एक महीने के अंदर? फिर दूसरा झूठा इनका कि देश में हर महिला को एक लाख रुपए देंगे सालाना।
ये झूठे डेटा पेश करते हैं।
सड़सठ सड़सठ करोड़ माताएं बहनें इस देश में हैं, एक सौ तैंतालीस करोड़ में से सड़सठ करोड़ को एक लाख का हिसाब किताब लगाओ जरा गणित।
अपर्णा जी उत्तर लीजिए, उत्तर लीजिए,
ये कौन सी बुद्धि की वटी rahul gandhi जी खाते और अपने congress के मित्रों को खिलाते हैं? कुछ भी बोलना,
अपर्णा जी उत्तर लीजिए।
ठीक है, हाँ बिल्कुल दूंगी सर।
बेसिस करके बोलना। उन्नीस सौ सत्तर में इंदिरा गांधी ने कहा गरीबी हटाएंगे, दो हज़ार चौबीस तक गरीबी नहीं हटी, पीढ़ियां
अपर्णा जी, अगर हमने, अपर्णा जी,
अरे उनकी बात कंप्लीट
बदल गई congress.
अपर्णा जी उत्तर लीजिए,
तो जाने दीजिए।
congress की अपर्णा जी पीढ़ियां बदल गई, इंदिरा जी से rahul gandhi आ गए, गरीबी वहां की वहां है, गरीबी हटाएंगे।
हाँ। ठीक है बुंदेला जी, इकतीस लाख तो
वोट जिहाद का उत्तर दिया आप कभी? वोट जिहाद पर
अपर्णा जी,
पद ऑलरेडी भरे हुए हैं, कहां से लाएंगे तीस लाख
क्यों नहीं बात करते?
अपर्णा जी, अपर्णा जी, अपर्णा जी, ये झूठे डेटा पेश करते हैं।
नौकरियां आप?
हम तो साफ कहते हैं, अगर हमने पहली नौकरी पक्की की बात कही है तो इनके पेट में दर्द क्यों हो रहा है?
सच्चा है नहीं, गलत, गलत बात।
ये दे देते ना।
चेक करा लो रिकॉर्ड,
अगर हमने कहा है कि जो टेक्निकली
रिकॉर्ड चेक कराओ,
नहीं बताना तो होगा ना आप कहां से लाएंगे।
जो प्रोफेशनल एजुकेट ग्रेजुएट होगा, है पद खाली है।
रिकॉर्ड चेक कराओ ना भाई।
इन्होंने इन्होंने सरकारी नौकरियों को इन्हों अरे सुन लीजिए पंकज जी, आपने सरकारी नौकरियों को पहले संविदा में बदला।
कहाँ खाली है, कहाँ खाली है? नहीं है। देखो मैं फिगर बोल रहा हूं अपर्णा जी, क्रॉस चेक करा लीजिए, क्रॉस चेक कराइए फिगर।
अरे सुन लो पंकज भैया, पंकज भैया सुन लो, पहले इन्होंने सरकारी नौकरियों को संविदा में बदला, संविदा से भी मन नहीं भरा तो इन्होंने आउटसोर्स में बदल दिया।
नहीं मैंने झूठ नहीं कहा। अरे संविदा को खदेड़ दिया दिग्विजय सिंह ने भाई।
मध्य प्रदेश में चार जुलाई, चार जुलाई, अरे सुन लीजिए, अरे सुन लीजिए, चार जुलाई 2023 को शिवराज जी ने वादा किया था कि संविदा कल्चर खत्म कर रहा हूं।
अरे दिग्विजय सिंह जी ने हित किया दो हजार, दो हजार, दो हजार तीन के पहले।
ढाई लाख संविदा कर्मियों का संविदा कल्चर तो खत्म नहीं हुआ, बल्कि उनकी नौकरियां जाना शुरू हो गई, जो 20-20 साल से बेचारे संविदा आउटसोर्स पर का।
अच्छा फिर congress क्यों हारती है? अच्छा congress हारती क्यों है?
ये बताता है कि इन्होंने नौकरियों को, रोजगार को खत्म करने का काम किया है।
अरे congress क्यों हारती है फिर? अरे भाई congress क्यों हारती है?
पंकज जी सुनिए, मैं आपके बीच में नहीं बोला हूं, प्लीज ऐसा मत करिए।
अरे एक बात, एक बात का उत्तर, congress क्यों हारती है?
सुनिए, इन्होंने इन्होंने रोजगार को खाने का काम किया है।
और
इन्होंने रोजगार दिया है, अडानी को रोजगार दिया है, अंबानी को रोजगार दिया है, कई सारे उद्योगपतियों को रोजगार दिया है।
अरे congress क्यों हारती है भाई?
उनके सत्रह लाख करोड़ रुपए इन्होंने माफ किए हैं, लेकिन किसान का कर्जा माफ नहीं करते।
अच्छा congress क्यों हारती है इसका उत्तर नहीं दे रहे, इतना सब कुछ है तो।
ये इस तरह की पार्टी है। ये इनके प्रधानमंत्री साढ़े आठ हजार करोड़ के हवाई जहाज में घूमते हैं और अपने कुएं किए हुए वादे भूल जाते हैं। अगर चलिए एक बात बोलिए, अगर चालीस लाख नौकरियां हैं तो मोदी जी ने दो करोड़ रोजगार प्रतिवर्ष का वादा किस बिना पर किया था?
अच्छा मनमोहन सिंह जी, मनमोहन सिंह जी पैदल चलते थे, मनमोहन सिंह जी पैदल चलते थे, राजीव गांधी जी पैदल चलते थे, इंदिरा गांधी जी पैदल चलती थी, वो हवाई जहाज में नहीं घूमी सरकारी, वो पैदल चलते थे ना।
क्या झूठ बोला था मोदी ने दो हज़ार चौदह में? इस बात का जवाब दे पंकज जी। अगर आप कह रहे हैं चालीस लाख सिर्फ नौकरियां हैं तो दो करोड़
अरे मनमोहन सिंह जी पैदल चलते थे,
ठीक है, आज तो लड़ने का दिन नहीं है ना,
रोजगार नौकरी का प्रतिवर्ष का वादा
पैदल चलते थे,
चुनाव
मोदी जी ने क्यों किया था?
हारते क्यों चुनाव,
खत्म हो गया अब। कुछ
जवाब दीजिए पंकज
क्यों
दिन आप लोग भी शांति रख
जी।
चुनाव हारते हो?
लीजिए। सतीश एलिया जी,
जनता क्यों खारिज करती है बार बार?
पंकज जी जवाब
ठीक है
जनता क्यों खारिज करती है बार बार?
दें, मोदी ने दो करोड़ रोजगार प्रतिवर्ष का वादा क्यों किया था? क्या झूठ बोला था मोदी ने?
अरे कहां से लाओगे रोजगार बताओ जरा। तीस लाख, तीस लाख का हिसाब दो, तीस लाख का हिसाब दो, तीस लाख का हिसाब दो, सड़सठ, सड़सठ लाख बहनों का एक लाख का हिसाब दो, पहले हिसाब दो।
मोदी झूठ बोलता है क्या? बताएं, अरे मुझे बताएं। अरे भैया आप तो आप तो मोदी से भाषण दिलवाते हो, मटन खाओ, मीट खाओ, मच्छी खाओ, और किरण रिजिजू के पास चले जाओ, कहता है कि वो बीफ खाता है।
झूठ बोलने वाली congress पार्टी पहले हिसाब दो। अरे झूठे congress पार्टी के लोगों पहले हिसाब दो।
अरे आप तो बताओ, मोदी जी ने कहा था दो करोड़ नौकरी प्रतिवर्ष दूंगा, आप
ठीक है,
अरे
कह रहे हैं पूरी चालीस लाख नौकरियां हैं।
वो कह रहे हैं कि तीस लाख पे सिर्फ साढ़े नौ लाख ही पद खाली पड़े हुए हैं, आप कहां से देंगे नौकरी
कौन सच्चा कौन झूठा पंकज जी बता दें।
एक नहीं करेंगे।
तीस लाख की? और सुन ही रहे हैं आप, दो करोड़ रोजगार और पंद्रह लाख रुपए। सतीश एलिया जी,
अपर्णा जी वही तो, अपर्णा जी
जी बुंदेला जी, जल्दी शॉर्ट में कंप्लीट कीजिए, फिर मैं आगे बढ़ रही हूँ।
अपर्णा जी, मेरा मेरा बस इतना सवाल है कि पंकज जी करे चालीस लाख नौकरियां हैं, मोदी जी ने कहा दो करोड़ रोजगार प्रतिवर्ष दूंगा, तो मुझे बताए कौन सही है कौन झूठ है।
अरे अरे भले आदमी, सरकारी नौकरी की बात नहीं है वो।
अगर सिर्फ चालीस लाख नौकरियां हैं तो मोदी ने भाषण क्या जो वादा किया था क्या झूठा किया था?
अरे उससे ज्यादा रोजगार है देश में।
इस बात का जवाब दीजिए आप मुझे।
अरे सरकारी नौकरियों की बात कर रहे हैं अवनीश जी, वो
इस बात का नहीं, मोदी जी ने फिर क्यों
जब तक
आपने, आपकी पार्टी ने जो दिया है ना कि न्याय करेंगे आप लोग
जी
नहीं समझ में आएगी,
बेरोजगारों के साथ।
देखिए देखिए हमने तो ये कहा है कि सिर्फ तीस लाख नौकरियां, अगर देखा पूरे देश में देखें तो नौकरियां इससे भी कई ज्यादा खाली हैं।
बुद्धि उनकी अलग है rahul gandhi की।
नौकरियों को, रोजगार को कुचलने का काम किया है, क्योंकि ये चाहते ही नहीं हैं कि युवा रोजगार से लगे, ये चाहते हैं कि इनकी जय जयकार करते रहें, इनकी रैलियों में झंडा उठाते रहें और कुछ।
अरे सरकारी पद, अरे भले आदमी सरकारी पदों की बात करो भाई।
और ये सुनिए, इन्होंने हर जगह चंदा खाया है, हम नहीं कहते, निर्मोही अखाड़ा वालों ने खुद कहा था कि बारह सौ करोड़ रुपए चंदा तो ये उन्नीस सौ नब्बे में खा चुके राम के नाम पर। ऐसे चोर लोगों की पार्टी है, मैं तो साफ कहता हूं। और अभी भी इनने चंदा खाया।
ठीक है, ठीक है,
मुझे बताया पीएम केयर फंड कहां गया, कहां गया पीएम केयर फंड? और ये कहते congress को शर्म आनी चाहिए, शर्म आने मतलब आपको शर्म ना आए है ना? आदिवासी के मुंह पर खड़े होकर पेशाब कर देते हो, आपको शर्म ना आया है।
अरे क्यों क्यों परेशान हो रहे हो?
एक आदिवासी को निर्वस्त्र करके उल्टा लटका कर बैतूल में पीट देते हो, आपको शर्म ना आए।
अरे क्यों फ्रस्ट्रेटेड हो रहे हो? क्यों परेशान हो रहे हो भाई?
नेमावर में एक आदिवासी परिवार को छह लोगों को पचास फीट जमीन के नीचे गाड़ देते हो और आप बेशर्म बने रहो।
क्यों परेशान, अरे क्यों परेशान हो रहे हो? अरे वोट नहीं मिलेगा इससे, वोट नहीं मिलेगा, वोट नहीं मिलेगा congress को, वोट नहीं मिलेगा इससे।
congress को शर्म जाए हर चीज पे है। सत्ता में आप हो, Madhya Pradesh में बीस साल हो गए, केंद्र में आपको दस साल हो गए, हमको शर्म आनी चाहिए।
अरे परेशान क्यों हो रहे हो? वोट नहीं मिलेगा congress को इससे, वोट नहीं मिलेगा भाई।
और मतलब आपको शर्म ना आए, आप मुख्यमंत्री को जेल में डाल रहे हो और कहते हमको
महाचोरों की पार्टी, महाचोर जेल,
ठीक है, ठीक है, ठीक है, शांत हो जाइए दोनों,
शर्म आनी चाहिए, शर्म
rahul gandhi,
शांत हो जाइए।
आपको आनी चाहिए।
सतीश अहलिया जी, जब मैं आ,
rahul gandhi महाचोर जेल, जेल जमानत पर है। rahul gandhi महाचोर जमानत पर है। पचास लाख में पांच हजार रुपए माल हजम करते हैं, उनसे बड़ा चोर है कोई?
अरे भैया तड़ी पार रहा है आपका गृह मंत्री अमित शाह तड़ी
rahul gandhi से बड़ा
ठीक
पार रहा
चोर है कोई क्या?
है, ठीक है, ठीक है, ठीक है,
है और मोदी
क्या rahul
ठीक है, अवनीश
जी के बारे
gandhi बेल पर है?
बुंदेला जी,
में कहा था
महाचोर rahul
अवनीश बुंदेला
कि
gandhi,
जी और पंकज जी दोनों शांत हो
राजधर्म का पालन करिए।
rahul gandhi से बड़ा चोर है कोई देश में क्या?
जाइए, शांत हो जाइए सर। दो और मेहमान शांति सुन रहे हैं आपको।
हाँ
सत
कोई और बड़ा चोर है rahul gandhi से बड़ा क्या? महाचोर rahul gandhi बेल पर है।
मुझे बताएं, सुनिए, इनके शब्दों पर
अरे महाचोर rahul gandhi
शब्दों का
आपत्ति है, इनके शब्दों पर
पचास लाख में, पचास
सभी
आपत्ति है।
लाख में पांच हजार करोड़
शब्दों का ख्याल
अगर चोर,
का माल संभालिए नेशनल
रखिए सर।
मैं भी कह
पंकज जी
हेराल्ड का।
सकता हूं नरेंद्र मोदी चोर है, लेकिन मैं कहूंगा नहीं, इनके
और अवनीश जी दोनों ही देखिए,
अरे इस स्तर पर बात करें तो
शब्दों पर आपत्ति है।
नहीं आपके सर आरोप
इनके स्तर पर आना पड़ेगा ना
मैं भी कह सकता हूं
लगाना अलग है, वो आप लोग
अपर्णा जी,
कि अमित शाह तड़ीपार है,
राजनीति में लगाते रहते हैं, लेकिन शब्दों के
इस स्तर पर बात
लेकिन मैं इनके
चयन का ध्यान रखें सर।
करेंगे इनके स्तर पर आना पड़ेगा।
मैं से मैं से शब्द उपयोग नहीं करना चाहता जो संवैधानिक पदों
जैसी बात करेंगे फिर ठोक कर सुनेंगे।
अरे अब तो चुनाव खत्म हो गया सर मध्य प्रदेश में, क्या कर रहे हैं आप लोग, कितना लड़ रहे हैं?
पर है, मुझे इनके शब्दों पर आपत्ति है।
अरे महाचोर rahul gandhi सस्तावित सत्य है,
और अगर चोर है तो जेल में डालिए, अगर हिम्मत है तो।
पंकज जी, पंकज जी, अवनीश जी,
अगर चोर है पंकज जी तो जेल, जेल में डालिए, हिम्मत है तो।
rahul gandhi बेल पर है। महाचोर rahul gandhi नेशनल हेराल्ड में बेल पर है।
अरे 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 बेल पर होना एक व्यवस्था है।
महाचोर है,
आपके अमित शाह भी बेल पर हैं, नरेंद्र मोदी भी बेल पर हैं और
ठीक है, इतना ही समय था, समय इतना ही था, कम समय में हम सार्थक
महाचोर,
मोहन यादव भी बेल पर हैं।
चर्चा की उम्मीद कर रहे थे,
महाचोर,
चिंता मत करिए, वो एक संवैधानिक व्यवस्था है।
लेकिन आप लोग अपनी जो सियासत का जो आपका एटीट्यूड रहता है ना, जो आपका बिहेवियरल प्रॉब्लम है, वो तो हमेशा बनी रहती है, चाहे चुनाव चल रहे चाहे चुनाव खत्म हो जाए।
महाचोर है rahul gandhi, पचास लाख देकर।
और चुनाव मध्य प्रदेश के अंदर खत्म हो चुके हैं, लेकिन देश में अभी तीन चरणों में चुनाव होने और बाकी हैं। लेकिन तमाम जो हलचल है, हर तस्वीर आपको लगातार हम दिखाते रहेंगे, देखते रहिए।